हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, घर के कुछ काम ऐसे होते हैं जिनको करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ बहुत ही ऐसे स्मार्ट टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे आपके रोज़ का झंझट वाला काम भी मिनटों में हो जाएगा। तो फिर चलिए बिना देरी के वीडियो देखना शुरू करते हैं। वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो फिर चलिए बढ़ते हैं हम आज की पहली यूज़फुल टिप की तरफ। दोस्तों, चूड़ियाँ तो हमारे पास अक्सर होती हैं, लेकिन कई बार चूड़ियाँ ना धीरे धीरे करके ख़राब होनी शुरू हो जाती हैं, तो हम इनको बेकार समझकर फेंक देते हैं। फेंकते भी नहीं हैं तो पहनते भी नहीं हैं, लेकिन घर के किसी ना किसी कोने में दो चार चूड़ियाँ ऐसे ही पड़ी रहती हैं जिनका कोई मेल नहीं होता, हम इनको पहनते भी नहीं हैं। आज इन बेकार चूड़ियों का बहुत ही बढ़िया यूज़ मैं आपको बताने वाली हूँ, जिसके बाद अगर आपके पास भी घर में बेकार पड़ी हुई चूड़ियाँ हैं तो आप इनको फेंकने की गलती तो बिल्कुल भी नहीं करने वाले हैं। जिन चीज़ों को लेकर दोस्तों अक्सर हम पैसे वेस्ट करते हैं, पैसे खर्च करते रहते हैं कुछ ना कुछ सामान खरीदने में, आज वो सामान हम घर पर ही बनाएंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना किसी खर्च के। तो यहाँ पर मैंने एक चूड़ी ले ली है, बहुत ज़्यादा चूड़ियों की ज़रूरत आपको इसमें नहीं पड़ेगी। सिंपल सा मैंने इस पर एक टेप लगा दी है, जो वाइट कलर की टेप होती है, आपको इसी टेप का यूज़ करना है। और आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से टेप लगाई है, तो आपको भी इसी तरीके से टेप को चिपकाना है। अब इस चूड़ी पर मैंने लगा दिया है और मैं आपको बताती हूँ कि इसको यूज़ हम कैसे करेंगे। अब हमें लेनी है एक क्लोथ पिन और क्लोथ पिन पे लगा देनी है हमें डबल टेप। डबल टेप को आपको इसी तरीके से लगाना है जिस तरीके से मैंने यहाँ पर लगाया है। चलिए बताती हूँ कि आपको यूज़ इसको कैसे करना है। मैंने यहाँ पर दोस्तों दो ऑर्गेनाइज़र बनाए हैं, अब मैं आपको बताऊंगी कि यूज़ कैसे करना है। यहाँ पर मैंने क्लोथ पिन को भी बढ़िया से लगा दिया है और एक चूड़ी जो मैंने ये बनाई थी अभी इसको ठीक तरीके से टेप लगाया था, इसको भी इस तरीके से लगा दिया है। अब यहाँ पर जो भी आपकी किचन की स्पून्स होती हैं उन्हें आप बहुत ही बढ़िया तरीके से इसमें अरेंज करके रख सकते हैं और दूसरी वाली चूड़ी के अंदर आप रख सकते हैं आपकी ब्रशेज़ या घर का कोई भी छोटा मोटा सामान, यानी कि जो आइटम आप बाहर से खरीदते हैं उन्हें आप बेकार चूड़ियों की मदद से बिना एक रुपया खर्च किए घर पर ही बना सकते हैं। I hope कि आपको ये तरीका बेहद पसंद आएगा। चलिए देख लेते हैं हमारी अगली यूज़फुल टिप। दोस्तों, अक्सर हम पेन का यूज़ करते हैं कुछ ना कुछ घर का सामान लिखने में या फिर किसी का नंबर लिखने में, अक्सर पढ़ाई लिखाई के लिए। लेकिन कई बार जब हम घर का सामान वगैरह लिख देते हैं उसके बाद पेन को कहीं ना कहीं रख देते हैं, लेकिन फिर हमें ये ज़रूरत पड़ने पे ना पेन मिलता ही नहीं है। अक्सर ऐसा आपके साथ भी होता होगा, क्योंकि मेरे साथ भी ये चीज़ अक्सर होती है कि पेन कई बार यूज़ तो हम करते हैं, फिर इधर उधर यूज़ होने के बाद रख देते हैं और जब दोबारा हमें ज़रूरत पड़े तो ये मिलता ही नहीं है और हम ढूंढते रह जाते हैं। तो आपको पूरे घर में इस पेन को ढूंढना ना पड़े, इसके लिए एक बहुत ही कमाल की ट्रिक जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। इसके बाद आपका पेन ना कभी भी नहीं खोने वाला है, ये बिल्कुल गारंटी है। तो आपको ये ट्रिक ना बेहद पसंद आएगी, क्योंकि अक्सर हम लोग ना इसी चीज़ से परेशान रहते हैं कि अक्सर पेन खो जाता है, घर की चाबियाँ पता नहीं कहाँ खो जाती हैं। तो यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक है जो मैं आपको बताने वाली हूँ। आपको पेन की जो कैप है उसको निकाल लेना है और उसके पीछे से लगा देनी है डबल टेप।
अब आपका जो फ्रिज है उसके बाहर से आपको क्या करना है, इसके डोर पे आपको इस कैप को चिपका देना है। क्योंकि अक्सर हम ग्रॉसरी वगैरह का सामान वगैरह लिखते हैं ना, कुछ मंगाना होता है तो अक्सर हम कागज़ वगैरह पे कोई सामान लिखते हैं तो पेन हमें नहीं मिलता, तो आप इसे बढ़िया से फ्रिज के बाहर से लगा दीजिए इस तरीके से कैप को, और पेन को इसके ऊपर से रख दीजिए। यानी कि कभी भी अगर आपको कुछ भी सामान लिखना होगा तो आप पेन को निकालिए, बढ़िया से सामान लिख दीजिए और उसके बाद वापस से पेन को रख दीजिए। इसके अलावा आप एक काम और कर सकते हैं, जो भी आपकी घर की चाबियां हैं जो कि आप की होल्डर में रखते हैं, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप इसी के अंदर बढ़िया से ऑर्गेनाइज करके पेन भी रख सकते हैं और आपका की होल्डर भी बनकर तैयार हो जाता है। यानी आपको अलग से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपकी चाबियाँ कहीं खोने वाली हैं और ना ही कभी आपका पेन कहीं खोने वाला है। तो I hope कि आपको ये तरीका भी बेहद पसंद आएगा। चलिए दोस्तों अगला टिप देख लेते हैं। अक्सर जब कभी भी हम किचन में खाना बनाते हैं और रोटियां बनाते वक्त एक काम तो हम सब अक्सर करते हैं, वो क्या, कभी भी हम रोटियां बनाते हैं ना तो हमारी रोटियां जब बनाते हैं उस वक्त तो बहुत ही गरम-गरम रहती हैं और बहुत ही सॉफ्ट रहती हैं, खाने में भी अच्छी लगती हैं। लेकिन जब सारी रोटियां बनकर तैयार हो जाती हैं और दो चार घंटे बाद ही ये रोटियां ना सॉफ्ट तो बिल्कुल भी नहीं रहती और थोड़ी कड़क से भी हो जाती हैं, जो कि ठंडी होने के बाद ना बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हैं। और कड़क रोटियाँ खाना हम में से किसी को भी पसंद नहीं है। हम चाहते हैं कि रोटियां हमारी जैसे बनी थी वैसे ही सॉफ्ट भी रहें। तो इसके लिए एक छोटा सा तरीका है, इससे आप नोट कर सकते हैं। आप रोटियों को जिस भी डब्बे में रखते हैं उसके अलावा ना जो दूध लाने वाली हमारी अक्सर डोलची होती है जिसके अंदर हम छाछ, दूध, लस्सी कुछ भी लेकर आते हैं ना, इसका आपको यूज़ करना है। आपने देखा होगा पुराने टाइम पर भी इस ट्रिक का यूज़ किया जाता था। आप जो भी अपना कपड़ा है ना जिसमें आप रोटियाँ रखते हैं उसके साथ ही आपको इस डोलची में रख देना है और इसके ऊपर से लगा देना है ये बढ़िया से ढक्कन। इसके बाद आपकी रोटियाँ ना जो कि बहुत जल्दी से ठंडी होने के बाद जो है कड़क सी हो जाती हैं, उतनी ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रहती, तो डोलची में रखने के बाद आपकी रोटियाँ बिल्कुल बढ़िया तरीके से सॉफ्ट रहेंगी। आप इस ट्रिक का ना एक बार यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। दोस्तों हमारे बाथरूम में यूज़ होने वाली जो बाल्टी होती है, मग होते हैं, अक्सर आपने देखा होगा धीरे-धीरे करके ना ये बिल्कुल गंदे से हो जाते हैं और इन पर पानी के, गंदगी के दाग धब्बे से पड़ने शुरू हो जाते हैं और धीरे-धीरे करके ये इतने ज़्यादा गंदे हो जाते हैं कि फिर ये गंदगी छूटती ही नहीं है। तो अगर आपके भी बाथरूम में बाल्टियाँ या मग बिल्कुल गंदे हो गए हैं और आप परेशान हो गए हैं कि साफ़ कैसे करें, तो आप क्या करेंगे, लेंगे कोई भी बेकार पड़ा हुआ टूथब्रश और थोड़ा सा हार्पिक, थोड़ा सा लेंगे हम इसमें कोलगेट का पेस्ट। बस ये तीनों चीज़ें आपको लेनी है और बढ़िया तरीके से अपनी बाल्टी पर अप्लाई कर लेना है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जो हार्पिक होता है इसमें होते हैं काफ़ी सारे ऐसे एसिड जो कि आपके हर तरीके की गंदगी को पूरी तरीके से ख़त्म कर देते हैं, चाहे फिर वो गंदगी हो टॉयलेट की, किचन की या फिर किसी भी बाल्टी की। तो यहाँ पर अगर आपकी नहाने धोने वाली कोई भी बाल्टी हो या मग हो तो आप इसे बढ़िया तरीके से पहले इस पर अप्लाई कर लीजिए और दो मिनट के लिए आप इसको अप्लाई करने के बाद ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आप देखेंगे कि जितना भी बाल्टी में गंदगी लगी हुई है वो पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगी और ऐसा लगेगा जैसे कि आप बाल्टी <laughs> अभी खरीद कर लेकर आए हैं, यानी इतना ज़्यादा अच्छे से ये साफ़ हो जाएगी। अगर आपकी बाथरूम में भी इसी तरीके की बाल्टी और मग हैं जो कि अब बिल्कुल काले हो चुके हैं, गंदे हो चुके हैं और बिल्कुल ये गंदे से दिखाई देते हैं, तो आप इस ट्रिक का यूज़ ज़रूर करिएगा इनको बढ़िया से क्लीन करने के लिए। चलिए देख लेते हैं अगली यूज़फुल टिप। दोस्तों डोर मैट तो हम सबके घर पे होता है, लेकिन कई बार ये जो प्लास्टिक वाले डोर मैट होते हैं ना, आपने देखा होगा पैर रखते ही ना ये कई बार स्लिप हो जाते हैं। और कई बार जो छोटे बच्चे होते हैं ना, वो तो पूरा दिन घर में इतना ज़्यादा भागते हैं कि कई बार इन पर पैर रखते ही स्लिप भी हो जाते हैं। अगर आपके घर में भी ऐसी ही कोई प्रॉब्लम है, कई बार फ्लोर पर टाइल्स बिछे होते हैं या फिर मार्बल बिछा होता है जिसकी वजह से ये बिल्कुल स्लिप ही हो जाते हैं और अच्छे से स्लिप हो जाते हैं, आपका पैर ही स्लिप हो जाता है, आप कई बार गिर जाते हैं या एक जगह पर नहीं रहता है ये पायदान, तो आप एक काम कर सकते हैं, आप थोड़ा सा ना इस पर टेप लगा दीजिए। जो डबल टेप आपके घर में अगर है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। पायदान पे आपको इस तरीके से डबल टेप को लगा देना है, चाहे तो आप बीच में लगा दीजिए या फिर आप डोर मैट के चारों कॉर्नर्स पर लगा दीजिए और उसके बाद बढ़िया से जहाँ भी आपको रखना है वहाँ पर रख दीजिए। आप देखेंगे जो डोरमेट बार बार स्लिप हो जाता है, इधर उधर खिसकता रहता है, वो एक जगह पे बहुत ही बढ़िया तरीके से फिक्स हो जाएगा। मतलब आपके गिरने की डर या बच्चे आराम से अगर खेलते कूदते हैं, भागते भी हैं ना, तो आप बिल्कुल टेंशन फ्री रहेंगे कि डोरमेट से कोई भी स्लिप ना हो, फिसले ना। तो आपको ये तरीका कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों ये कुछ छोटी छोटी ऐसी टिप्स थी जिनका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी लाइफ तो आसान होती ही है, साथ ही साथ जिन चीज़ों पर आप बेकार के पैसे खर्च करते हैं वो पैसे की भी बचत होती है। उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमेशा की तरह लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।